नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज की इस वीडियो में हम जनवरी से अप्रैल 2022 के बीच में जो भी हमारे करंट अफेयर के 100 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन सारे प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और इन 100 प्रश्नों में से आपको कितने प्रश्नों का उत्तर सही से पता था ये भी आप लोग मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आप लोगों ने मुझे Unacademy के ऊपर फॉलो नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी प्रोफाइल की लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो Unacademy के ऊपर जो मेरी क्लासेज हो रही हैं उसमें हम लोग ntpc cbt 2 और आपके CHSL और MTS exam के लिए करंट अफेयर को रिवाइज कर रहे हैं। इसके अलावा SSC CGL, MTS और CHSL में जो आपके प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों को हम लोग रात 10 बजे डिस्कस करते हैं। तो नीचे आपको इन क्लासेज की लिंक भी मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप इन क्लासेज को ज्वाइन कर सकते हैं। सारी क्लासेज बिल्कुल फ्री हैं। जब आपसे कोड पूछा जाएगा तो सिंपली यूज करिएगा कोड KV10। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, तो अगर आपके कोई डाउट होते हैं, कोई सवाल होते हैं तो आप इस नंबर पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। या फिर अगर आपको Unacademy के किसी कोर्स के बारे में जानना है या फिर किसी कोर्स पर मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो उसके लिए सिंपली आप लोग इसी नंबर पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस 2022 का विषय क्या है? तो इस बार जो हमने 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया है उसका विषय रहा है आवर प्लानेट आवर हेल्थ। क्या है? आवर प्लानेट आवर हेल्थ इसका विषय है। तो इस प्रश्न का बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। ध्यान रखिएगा, हर साल 7 अप्रैल को हम लोग ये दिवस मनाते हैं क्योंकि इसी दिन 1948 में विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में जो 31वां सरस्वती सम्मान है इससे किसको पुरस्कृत किया गया है? तो 31वां सरस्वती सम्मान मिला है हमारे राइटर रामदरस मिश्रा जी को। किसे मिला है? रामदरस मिश्रा जी को मिला है। पिछली बार यानी कि जो 30वां सरस्वती सम्मान था वो दिया गया था शरण कुमार लिम्बाले को। तो रामदरस मिश्रा जी को यह पुरस्कार मिला है। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको यह भी ध्यान रखना है कि सरस्वती सम्मान के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा 1991 में शुरू किया गया था और ये जो हमारे प्रोफेसर रामदरस मिश्रा जी हैं इनके द्वारा एक कविताओं की संग्रह लिखी गई थी जिसका नाम है मैं तो यहाँ हूँ, और इसी के लिए इन्हें यह पुरस्कार मिला है।
अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में पर्यावरण मंत्रालय ने पर्यावरण के प्रति जागरूकता के लिए किस पहल की शुरुआत की है? तो इस पहल का नाम है प्रकृति। क्या नाम है? प्रकृति इस पहल का नाम है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में भारत सरकार ने किसे नए विदेश सचिव के पद पर नियुक्त किया है? तो भारत सरकार के द्वारा यहाँ पर जो हमारे नेपाल में एम्बेसडर थे जिनका नाम विनय मोहन क्वात्रा था, इनको अब विदेश सचिव के पद पर अपॉइंट कर दिया गया है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। आपको ध्यान रखना है कि हर्षवर्धन श्रृंगला जी का इन्होंने स्थान लिया है। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के लिए किस पत्रकार को चमेली जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आपको पहले यही ध्यान रखना है कि ये जो हमारा चमेली देवी जैन पुरस्कार है ये पत्रकारिता के फील्ड में दिया जाता है और इस साल का ये जो पुरस्कार है वो दिया गया है आरिफा जौहरी को। किसे मिला है? आरिफा जौहरी को मिला है। यानी कि इस प्रश्न के लिए हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि Hurun richest self made women in the world 2022 में जो लिस्ट आई है इसमें कौन सी भारतीय महिला ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो अगर हम लोग सेल्फ मेड वीमेन बिलियनियर की बात करते हैं तो इसमें आपकी टॉप पर है फाल्गुनी नायर। आपको पता होना चाहिए कि जो हमारे फैशन के लिए कंपनी है जिसका नाम नायका है, उसकी संस्थापक हैं फाल्गुनी नायर और ये आपके भारत की सबसे धनी सेल्फ मेड बिलियनियर हैं। डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में किस लेखक के द्वारा लिखित पुस्तक टॉम्ब ऑफ द सैंड अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए नामित होने वाला पहला हिंदी का उपन्यास बना है? तो इस उपन्यास को लिखा है गीतांजलि श्री ने। जरूर ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। पुस्तक का नाम है टॉम्ब ऑफ द सैंड, तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष कौन सा राज्य अप्रैल के दूसरे सप्ताह में बोहाग बिहू त्योहार मनाता है? तो बोहाग बिहू त्योहार की बात करें, ये मनाता है असम राज्य। कौन सा? असम राज्य में तीन प्रकार के बिहू फेस्टिवल मनाए जाते हैं, जिनमें से एक आपके अप्रैल के दूसरे सप्ताह में होता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में पीएम नरेंद्र मोदी ने कहां पर प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किया है? तो ये जो प्रधानमंत्री संग्रहालय है इसमें हमारे भारत के जो भी पीएम हैं उनकी उपलब्धियों के बारे में यहाँ पर दिखाया गया है और ये संग्रहालय आपके दिल्ली में बना है। तो इस प्रश्न का बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2023 में स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप का जो आयोजन है ये किस देश में किया जाएगा? तो ये जो हमारा विश्व कप है वो आपके भारत में होगा। कहाँ पर? अगले साल भारत में स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप का आयोजन होगा। तो इस प्रश्न का सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में केंद्रीय लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के नए अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो यूपीएससी के जो हमारे नए चेयरमैन बने हैं उनका नाम है डॉक्टर मनोज सोनी। क्या नाम है? डॉक्टर मनोज सोनी इनका नाम है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। यूपीएससी के बारे में आपको ध्यान रखना है कि ये हमारी एक संवैधानिक संस्था है और इसकी स्थापना 1926 में की गई थी। सर रॉस बार्कर इसके पहले चेयरमैन थे और मनोज सोनी साहब ने यहाँ पर प्रदीप जोशी जी का स्थान लिया है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2026 में जो अगले राष्ट्रमंडल खेल होंगे उनका आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो पहले आप ये ध्यान रखिएगा कि इस साल जो हमारे राष्ट्रमंडल खेल होंगे वो इंग्लैंड के बर्मिंघम में होंगे। 2026 वाले जो खेल हैं वो ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया राज्य में आयोजित होंगे। कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया का जो विक्टोरिया राज्य है वहां पर होगा, तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में एफआईएच जूनियर महिला हॉकी विश्व कप का जो खिताब है इसे किस देश ने जीता है? तो ये जो खिताब है इसको जीत लिया है नीदरलैंड की टीम ने। इसका आयोजन दक्षिण अफ्रीका में किया गया था, जहां पर फाइनल मुकाबले में नीदरलैंड की टीम ने जर्मनी को हरा दिया है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस उद्यमी को E Y entrepreneur of the year award 2021 से सम्मानित किया गया? तो ये जो हमारा पुरस्कार है वो भी मिला है फाल्गुनी नायर को। तो काफी चर्चा में है फाल्गुनी नायर, नाम इनका आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। फिलहाल के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत के अगले थल सेना प्रमुख के तौर पर किसे नियुक्त किया गया है? तो यहां पर नियुक्ति हो चुकी है लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे जी की। किसकी? लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे हमारे नए थल सेना प्रमुख बने हैं, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो मनोज पांडे जी ने हमारे जो थल सेना प्रमुख थे जिनका नाम मनोज मुकुंद नरवणे है उनका स्थान लिया है और ये हमारे नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने हैं। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हर साल जो राष्ट्रीय समुद्री दिवस है ये कब मनाया जाता है? तो ध्यान रखेंगे राष्ट्रीय समुद्री दिवस हर साल 5 अप्रैल को होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व समुद्री दिवस कब होता है तो विश्व समुद्री दिवस सितंबर माह के आखिरी गुरुवार को मनाया जाता है। तो दोनों पॉइंट ध्यान रखिएगा, राष्ट्रीय समुद्री दिवस 5 अप्रैल को होता है और विश्व समुद्री दिवस ये आपके सितंबर के आखिरी गुरुवार को मनाया जाता है। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि चीन के सेंजाओ 13 मानव मिशन के तहत कुल कितने यात्री स्पेस में एक सौ तिरासी दिनों की यात्रा के बाद पृथ्वी पर लौटे हैं? ध्यान रखिएगा, भले ही मिशन में आपको 13 शब्द मिले लेकिन इसमें केवल 3 ही यात्री गए थे। कितने यात्री? 3 यात्री गए थे जिन्होंने एक सौ दिन स्पेस में बिताने के बाद में हमारे पृथ्वी पर लौटे हैं, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हनुमान जी चार धाम परियोजना के अंतर्गत पीएम नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में भगवान हनुमान की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? अब ध्यान रखिएगा कि इस चार धाम परियोजना के अंतर्गत हनुमान जी की टोटल चार मूर्तियां स्थापित की जानी है। पहली मूर्ति 2010 में हिमाचल प्रदेश में लग गई थी, दूसरी मूर्ति अभी लगी है गुजरात में, तीसरी मूर्ति तमिलनाडु में लगेगी और चौथी लगेगी पश्चिम बंगाल में। तो अभी वाली जो मूर्ति है इसका उद्घाटन पीएम ने गुजरात में किया है। बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के लिए किसे इकतीसवें व्यास पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये जो इकतीसवां व्यास पुरस्कार है ये हमारे जामिया मिलिया इस्लामिया विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हैं, नाम है असगर वजाहत, इनको ये पुरस्कार मिला है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा कि असगर वजाहत ने एक नाटक लिखा था जिसका नाम था महाबली, और इसी महाबली नाटक के लिए इनको यहाँ पर के के बिरला फाउंडेशन ने व्यास पुरस्कार दिया है। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के लिए बिहारी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ये जो बिहारी पुरस्कार है ये मिला है मधु कांकरिया को। किसे मिला है? मधु कांकरिया को बिहारी पुरस्कार मिला है इकतीसवें नंबर का। तो इस प्रश्न का डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं इन्होंने एक उपन्यास लिखा था जिसका नाम है हम यहाँ थे। क्या नाम था? हम यहाँ थे, और इसी के लिए मधु कांकरिया को यहाँ पर बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में किस उद्योगपति ने 44 बिलियन डॉलर की राशि में ट्विटर कंपनी का अधिग्रहण किया है? तो आपको ध्यान रखना है दुनिया के वर्तमान में जो सबसे धनी व्यक्ति हैं, स्पेस एक्स और टेस्ला कंपनी के मालिक हैं, नाम इनका है इलोन मस्क। इन्होंने ही ट्विटर का अधिग्रहण किया है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डैश डैश बुक फेस्टिवल में भारत ने गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में हिस्सा लिया है। तो ये जो आपका त्यौहार है, यानी कि ये जो बुक फेस्टिवल है ये पेरिस में आयोजित किया गया था, जिसमें भारत गेस्ट ऑफ ऑनर रहा है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो नीति आयोग के जो हमारे नए उपाध्यक्ष बने हैं इनका नाम है सुमन के बेरी। राजीव कुमार जी जो कि हमारे नीति आयोग के उपाध्यक्ष थे, इन्होंने इस्तीफा दिया और उसके बाद में सुमन बेरी नए उपाध्यक्ष बन गए हैं। तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हर साल विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मलेरिया दिवस की बात करते हैं, ये हर साल हम लोग 25 अप-, अप्रैल को मनाते हैं। कब? 25 अप्रैल को होता है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा, इस बार का जो हमारा विषय है वो आपका रहा है harness innovation to reduce the malaria disease burden and save lives. तो ध्यान रखेंगे आप लोग, हर साल 25 अप्रैल को हम लोग विश्व मलेरिया दिवस मनाते हैं, जो कि मच्छर से होने वाली एक बीमारी है। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो इसी दिन उन, उन्नीस सौ तिरानवे में जो हमारा पंचायती राज व्यवस्था है इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया था। तो इसीलिए हर साल 24 अप्रैल को हम लोग राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाते हैं। आप सभी को पता होना चाहिए कि संविधान में के आर्टिकल 40 में पंचायती राज के बारे में बात की गई थी कि इन्हें संवैधानिक दर्जा दिया जाना चाहिए। और फाइनली सरकार के द्वारा जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ बानवे में, उसके जरिए पंचायती राज को यहाँ पर संवैधानिक दर्जा दिया गया। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में किस देश ने विश्व की सबसे शक्तिशाली परमाणु सक्षम मिसाइल आर एस ट्वेंटी एट सरमाट का परीक्षण किया है? तो ये जो शक्तिशाली मिसाइल है दुनिया की सबसे ज़्यादा, इसे डेवलप किया है रसिया ने। यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, 18,000 किलोमीटर इसकी रेंज होगी और इसका परीक्षण अभी रसिया के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न है कि नाटो सदस्य देशों के द्वारा किस देश में साइबर सुरक्षा अभ्यास लॉक्ड शील्ड का आयोजन किया गया? तो ये जो अभ्यास है इसका आयोजन अभी हुआ है एस्टोनिया में। आपको पता होगा कि इससे पहले नाटो के जो देश हैं उन्होंने कोल्ड रिस्पॉन्स नाम का अभ्यास किया था और वो अभ्यास हुआ था नॉर्वे में। ये जो हमारा अभ्यास है इसका आयोजन एस्टोनिया में किया गया, तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में इंडिया इंटरनेशनल कॉन्क्लेव में वैश्विक शांति राजदूत के रूप में किसे चुना गया है? तो यहाँ पर चुनी गई हैं, नाम इनका है बबीता सिंह। क्या नाम है? बबीता सिंह नाम है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस अभिनेत्री को मानसिक स्वास्थ्य जागरूकता के लिए टाइम 100 इम्पैक्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ये जो पुरस्कार है वो मिला है दीपिका पादुकोण को। आपको पता होगा कि जब इनका ब्रेकअप हुआ था तो उस समय ये थोड़ा सा डिप्रेशन में चली गई थी और इसीलिए मानसिक स्वास्थ्य जागरूकता के लिए इनको टाइम 100 इम्पैक्ट अवार्ड मिला है। सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में ऑस्कर पुरस्कारों में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ विजुअल इफेक्ट के लिए अवार्ड दिया गया? तो ये जो सर्वश्रेष्ठ विजुअल इफेक्ट का पुरस्कार है ये मिला है हमारे ड्यून मूवी को। किसे मिला है? ड्यून मूवी को ये पुरस्कार मिला, तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि ड्यून मूवी में जो हमारा विजुअल इफेक्ट है उसको दिया था डबल निगेटिव नाम की एक कंपनी ने, और ये जो डबल निगेटिव नाम की कंपनी है इसके सीईओ हैं भारतीय मूल से, तो नाम इनका नमित मल्होत्रा है। तो ये नाम आपसे पूछा जा सकता है, इसके बारे में भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे ज़्यादा ध्वनि प्रदूषित शहर कौन सा है? तो ये हमारे पड़ोसी देश की राजधानी है, यानी कि बांग्लादेश की राजधानी ढाका सबसे ज़्यादा ध्वनि प्रदूषण से प्रदूषित शहर है। यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। तो आपको ये ध्यान रखना है कि हमारा जो उत्तर प्रदेश का मुरादाबाद है ये इस लिस्ट में सेकंड स्थान पर है। वहीं पर अगर हम लोग पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद की बात करें तो वो आपके तीसरे स्थान पर है और ढाका इसमें रहा है टॉप पर। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में स्विस ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट के महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो ये जो खिताब है इसको जीता है गोल्डन गर्ल यानी कि पीवी सिंधु ने। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में हमारी किस नौसेना कमान ने सुरक्षा अभ्यास कार्यक्रम प्रस्थान का आयोजन किया है? तो ये जो अभ्यास है इसका आयोजन पश्चिमी नौसेना कमान ने किया, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे पश्चिमी नौसेना कमान के द्वारा जो हमारा मुंबई में ऑफशोर डेवलपमेंट एरिया है, यानी कि जो अपतटीय गश्ती वाला एरिया है, वहां पर इसका आयोजन किया गया। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में भारतीय रेलवे ने किस राज्य में अपना पहला सौर संयंत्र शुरू किया है? तो ये जो रेलवे का पहला सौर संयंत्र है ये शुरू किया गया है मध्य प्रदेश में। कहाँ पर शुरू हुआ? मध्य प्रदेश में इसका आयोजन हुआ है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, ये भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कौन सा राज्य समग्र रूप से स्थापित अक्षय ऊर्जा क्षमता में शीर्ष स्थान पर रहा है? तो अगर हम लोग समग्र रूप से बात करते हैं तो ये जो अक्षय ऊर्जा के प्लांट हैं वो आपको तमिलनाडु राज्य में मिलेंगे। दरअसल इससे पहले हमारा कर्नाटक टॉप पे हुआ करता था, लेकिन कर्नाटक को यहाँ पर तमिलनाडु ने पीछे कर दिया है और अच्छे ऊर्जा क्षमता के मामले में अब ये शीर्ष पर आ चुका है। ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में प्रो कबड्डी लीग के आठवें संस्करण की विजेता टीम कौन रही है? तो यहाँ पर जो आठवां संस्करण हुआ इसको जीता है दबंग दिल्ली ने। किसने? दबंग दिल्ली ने इसे जीता है। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो जो फाइनल मुकाबला है वो दबंग दिल्ली और पटना पायरेट्स के बीच में खेला गया, जिसमें दबंग दिल्ली ने पटना पायरेट्स को हरा करके अपना पहला टाइटल यहाँ पर जीता है।
अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में भारतीय वायुसेना ने किस राज्य में वायु शक्ति नामक सैन्य अभ्यास का आयोजन किया है? तो वायु शक्ति नाम का जो ये सैन्य अभ्यास है इसका आयोजन किया गया राजस्थान में। कहां पर हुआ? राजस्थान में इसका आयोजन किया गया। तो इस प्रश्न का सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस स्पेस एजेंसी ने खतरनाक मौसम की जानकारी के लिए गोज टी नाम के सैटेलाइट को लॉन्च किया है? तो ये जो सैटेलाइट है इसे लॉन्च किया है नासा ने। किसने? नासा के द्वारा इसे लॉन्च किया गया। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अब गोज का आपको थोड़ा सा नाम भी पता होना चाहिए। गोज का मतलब है जियो स्टेशनरी ऑपरेशनल इन्वायरमेंटल सैटेलाइट और इसको नासा के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में प्रकाशित पुस्तक टू हेल एंड बैक इसके लेखक कौन है? तो ये जो पुस्तक है इसको मशहूर पत्रकार बरखा दत्त ने लिखा है। किसने? बरखा दत्त ने इस पुरस्कार, इस पुस्तक को लिखा है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में जारी सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2021 में हमारा देश किस स्थान पर रहा है? तो अपने देश भारत की बात करें, हम इसमें एक सौ सत्रहवें, एक मिनट रुकिएगा जी, हाँ जी, हम इसमें रहे हैं 120वें पर। ठीक है, पिछली बार की जो रैंकिंग थी उसमें हम लोग 117 स्थान पर थे, अब हम लोग तीन स्थान पीछे चले गए हैं। तो आपको ध्यान रखना है 117 से हमारा प्रमोशन होकर के 120 हो गया है। डी ऑप्शन होगा यहाँ पर करेक्ट। और ये जो रैंकिंग है इसमें आपका जो फिनलैंड देश है वो एक बार फिर से रहा है टॉप पर। अगला प्रश्न है कि विश्व की पहली एयरलाइन के तौर पर 2023 से किस एयरलाइंस कंपनी ने सौर विमान ईंधन के उपयोग की घोषणा की है? तो जो स्विस एयरलाइन कंपनी है उन्होंने ये कहा है कि हम लोग 2023 से सौर विमान ईंधन का यूज करेंगे अपनी जहाज़ों में। तो बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस शहर में भारत की पहली एल्यूमिनियम कोच वाली मेट्रो प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया गया? तो ये जो मेट्रो प्रोजेक्ट है ये आपके पुणे शहर में शुरू हुआ है। कहाँ पर? जो पुणे की मेट्रो है उसमें आपको एल्यूमिनियम कोच देखने को मिलेंगे। तीतागढ़ वैगन्स नाम की जो कंपनी है उसने इन कोचों का निर्माण किया है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस शहर में भारत और श्रीलंका के बीच स्लीनेक्स अभ्यास की शुरुआत हुई है? तो स्लीनेक्स नाम का जो अभ्यास है इसकी शुरुआत हुई है विशाखापट्टनम में। कहां पर? विशाखापट्टनम में इसकी शुरुआत हुई है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब बात हो रही है श्रीलंका की, तो आपको पता होगा कि श्रीलंका में मार्च महीने में इमरजेंसी भी लगाई गई थी। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि श्रीलंका के साथ एक अभ्यास हम लोग और करते हैं, जिसका नाम है मित्र शक्ति। क्या नाम है? मित्र शक्ति नाम है। और पिछले साल दोस्ती नाम का अभ्यास भी हम लोगों ने श्रीलंका के साथ में किया था। तो ए ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 2041 जलवायु बल अंटार्कटिका अभियान में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करेंगी? तो भारत का जो प्रतिनिधित्व है वो करेंगी यहाँ पर आरुषि वर्मा। क्या नाम है? आरुषि वर्मा इसका प्रतिनिधित्व करेंगी। ए ऑप्शन हो जाएगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है, नाम इनका है टी राजा कुमार। क्या नाम है? टी राजा कुमार इनका नाम है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। तो आपको ये ध्यान रखना है कि टी राजा कुमार जो कि आपके सिंगापुर से हैं, इन्होंने डॉक्टर मार्कस प्लेयर का स्थान लिया है और ये हमारे एफएटीएफ के नए अध्यक्ष बन गए हैं। एफएटीएफ की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर आपको फ्रांस की राजधानी पेरिस में देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के अंतर्गत किस संस्थान में परम गंगा सुपर कंप्यूटर को स्थापित किया गया? तो ये जो हमारा सुपर कंप्यूटर है ये स्थापित किया गया है आईआईटी रुड़की में। तो जरूर ध्यान रखिएगा, परम गंगा नाम का सुपर कंप्यूटर आईआईटी रुड़की में स्थापित हुआ है। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस देश के प्रसिद्ध गोल्फ खिलाड़ी टाइगर वुड्स को world golf hall of fame में शामिल किया गया? तो ये जो हमारे खिलाड़ी हैं ये अमेरिका देश से हैं। अमेरिका के बहुत बड़े खिलाड़ी हैं। दुनिया के जो सबसे बड़े गोल्फ खिलाड़ी हैं उनमें इनकी गिनती होती है और इन्हें world golf hall of fame में शामिल किया गया। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के नए एमडी और सीईओ के तौर पर किसे नियुक्त किया गया? तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया जो कि हमारे यहाँ का एक राष्ट्रीय बैंक है, ए मणि मेखलई इसके नए एमडी और सीईओ बन गए हैं। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ध्यान रखना है कि राजकिरण राय इसके सीईओ थे, उनके स्थान पर मणि मेखलई इसके नए सीईओ बनेंगे। यूनियन बैंक की बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस देश ने विश्व के सबसे बड़े सस्पेंशन पुल का उद्घाटन किया है? तो ये जो सस्पेंशन पुल है ये बनाया गया है टर्की में। कहाँ पर बना है? टर्की में इसका निर्माण किया गया है। तो इस प्रश्न का डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो टर्की के जो राष्ट्रपति हैं जिनका नाम तैयब एर्डोगन है, उनके द्वारा जो हमारा डार्डनेलेज नाम का स्टेट है वहां पर इस पुल का उद्घाटन किया गया है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस भाषा के मातृभूमि नाम के अखबार की सौवीं वर्षगांठ पर एक वर्षीय समारोह का उद्घाटन किया गया? तो ये जो अखबार है वो आपके मलयालम भाषा का है। किस भाषा का? मलयालम भाषा का ये अखबार है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस राज्य में फूल देई नाम का त्यौहार मनाया गया? तो ये जो फूल देई नाम का त्यौहार है ये होता है हमारे उत्तराखंड राज्य में। कहाँ पर होता है? उत्तराखंड राज्य में इस त्यौहार का आयोजन किया जाता है। सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में हमारे किस आईआईटी संस्थान ने किसान मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो ये जो किसान मोबाइल ऐप है इसको डेवलप किया है आईआईटी रुड़की ने। किसने? आईआईटी रुड़की ने डेवलप किया। तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में किस महारत्न कंपनी को भारत के most trusted public sector company का अवार्ड दिया गया? तो ये जो पुरस्कार है वो आपके मिला है कोल इंडिया लिमिटेड को। किसे दिया गया? कोल इंडिया लिमिटेड को यह पुरस्कार मिला है, जिसका हेडक्वार्टर आपको कोलकाता में मिलेगा। और इसके अगर हम लोग अध्यक्ष की बात करते हैं तो प्रमोद अग्रवाल जी इसके अध्यक्ष हैं। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में पाकिस्तान ने किस उद्यमी को हिलाल ए पाकिस्तान अवार्ड से सम्मानित किया है? तो ये जो अवार्ड है वो हमारे बिल गेट्स साहब को मिला है। यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो आपको ये ध्यान रखना है कि पाकिस्तान में इनके द्वारा जो किए गए कार्य हैं उसी को सम्मानित करने के दृष्टिकोण से पाकिस्तान ने इनको हिलाल ए पाकिस्तान नाम का पुरस्कार दिया है। अगला प्रश्न है कि किस बैंकर को business banker of the year 2020-21 के पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये जो हमारा पुरस्कार है वो मिला है आईसीआईसीआई बैंक के एमडी और सीईओ, नाम इनका है संदीप बख्शी। क्या नाम है? संदीप बख्शी इनका नाम है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में डीजीसीआई ने 12 से 18 वर्ष की आयु वर्ग के लिए किस कंपनी के टीके के आपातकालीन यूज को मंजूरी दी है? तो ये जो टीका है इसको डेवलप किया है कोर्बेवैक्स ने। किसने? कॉर्बेवैक्स ने इसको डेवलप किया है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट।
अच्छा, यहाँ पर आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि वैक्सीन का नाम है कोर्बेवैक्स और ये जो वैक्सीन है इसको डेवलप किया है बायोलॉजिकल ई नाम की कंपनी ने। तो ध्यान रखिएगा, इसी के आपातकालीन यूज को यहाँ पर मंजूरी दी गई है। इससे पहले जो भारत बायोटेक ने कोवैक्सीन नाम की दवा बनाई थी, यानी कि टीका बनाया था, इसको भी मंजूरी यहाँ पर मिली थी। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में विश्व की जो सबसे बड़ी सेमीकंडक्टर चिप निर्माता कंपनी है वो कौन बन गई? देखिए, आप सभी को पता होगा कि जब हम लोग सेमीकंडक्टर की बात करते हैं तो उसमें एक ही नाम आता है जो कि है इंटेल का। लेकिन अगर हम लोग 2021 की बात करते हैं तो 2021 में जो सैमसंग कंपनी है उसने इंटेल को यहाँ पर पीछे छोड़कर दुनिया की सबसे बड़ी सेमीकंडक्टर चिप निर्माता कंपनी बन गई है। तो इस प्रश्न का सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में किस देश में आयोजित एयर शो में लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस की प्रदर्शनी हुई है? तो ये जो हमारा शो था ये सऊदी अरब की बजाय सिंगापुर में आयोजित हुआ था, जिसमें एयर शो में लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस ने हिस्सा लिया था। तो बी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में किस अपतटीय गश्ती पोत को भारतीय तटरक्षक बल को सौंपा गया है? तो ये जो पोत है इसका नाम है आईसीजीएस सक्षम, यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड शिप सक्षम इसका नाम है और इसी को हमारे तटरक्षक बल को सौंपा गया। सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप लोग देख सकते हैं टोटल पांच यहाँ पर हमारे पोत बनाए जाने थे, जिसमें से पहला सचेत था, दूसरा आपका सुजीत था, तीसरा सजग था, चौथा सार्थक था और पांचवा यहाँ पर है सक्षम। अगला प्रश्न है कि Tom Tom traffic index ranking 2021 के अनुसार भारत का सबसे भीड़भाड़ वाला शहर कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा भीड़भाड़ आपको भारत के मुंबई शहर में देखने को मिलेगी। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो आपको ये ध्यान रखना है कि इस्तानबुल जो कि टर्की का एक प्रमुख शहर है वह दुनिया में सबसे ज़्यादा भीड़भाड़ वाला शहर है और हमारा मुंबई भारत में सबसे ज़्यादा भीड़भाड़ वाला है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है कि फरवरी 2022 में जब आपके यूक्रेन और रसिया के बीच में युद्ध शुरू हुआ तो उसमें यूक्रेन में जो हमारे भारतीय फंसे थे उनको निकालने के लिए भारत सरकार ने किस मिशन की शुरुआत की? तो मिशन का नाम है ऑपरेशन गंगा। क्या नाम है? ऑपरेशन गंगा इस मिशन का नाम है। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में भारत और किस अन्य देश के बीच धर्म गार्जियन संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया? तो धर्मा गार्जियन हो, मालाबार हो, सिन्यू मैत्री हो, जिमेक्स नाम का अभ्यास हो, तो ये सारे अभ्यास हम लोग जापान के साथ करते हैं और धर्मा गार्जियन भी इस साल हमने जापान के साथ किया है। सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो कर्नाटक में जो आपका बेलगाम है, जिसे हम लोग वेलागवी के नाम से भी जानते हैं, वहां पर 27 फरवरी से लेकर के 10 मार्च तक इसका आयोजन किया गया।
अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में जारी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत किस स्थान पर रहा है? तो भारत का स्थान इस सूचकांक में है फोर्टी थर्ड। क्या है? तिरालीसवां स्थान इसमें हमारा रहा है। तो इस प्रश्न का बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ये जो हमारा इंडेक्स है इसको ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर, जो कि यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स का हिस्सा है, उसके द्वारा जारी किया गया। अमेरिका इसमें टॉप पर है और हमारा स्थान दुनिया में रहा है फोर्टी थर्ड। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में डीआरडीओ ने किस आईआईटी के साथ मिलकर क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन लिंक का प्रदर्शन किया है? तो ये जो क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन लिंक है इसको डेवलप किया गया था आईआईटी दिल्ली के साथ मिलकर के, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में विश्व चैंपियन मैग्नस कार्लसन को हराने वाले सबसे कम उम्र के चेस खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ध्यान रखिएगा, अभी तक हमारे देश के तीन ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने मैग्नस कार्लसन को हराया हुआ है और आर प्रज्ञानानंद ये दुनिया के सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बने हैं जिन्होंने नॉर्वे के विश्व चैंपियन मैग्नस कार्लसन को हरा दिया है। तो आपको ये ध्यान रखना है, ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। चलिए आपके लिए यहाँ पर सवाल है, जरा मुझे आप लोग कमेंट में ये बता दीजिएगा कि इससे पहले जो दो भारतीय मैग्नस कार्लसन को हरा चुके हैं उनके नाम क्या है, तो ये आपको कमेंट में बताना है। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में युवा गणितज्ञों को दिया जाने वाला रामानुजम पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो ये जो पुरस्कार है वो मिलेगा नीना गुप्ता को। किसे मिलेगा? नीना गुप्ता को ये पुरस्कार मिलेगा। तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। नीना गुप्ता की बात करें तो जो हमारा इंडियन स्टेटिस्टिकल इंस्टीट्यूट है कोलकाता में, वहां की ये प्रोफेसर हैं और इन्हीं को Ramanujan prize for young mathematician से सम्मानित किया जाना है। अगला प्रश्न है कि भारत के द्वारा किस देश में पहले भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान की स्थापना की जाएगी? आपको पता है कि आईआईटी हमारे देश में कई सारे हैं, इनकी संख्या टोटल तेईस है। आईआईटी खड़गपुर जो कि पश्चिम बंगाल में है वो देश का पहला आईआईटी था और अब हमारे देश से बाहर भी आईआईटी की स्थापना की जाएगी और ये स्थापित होगा यूएई में। कहाँ पर? यूएई में इसकी स्थापना की जाएगी। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में किस खिलाड़ी ने अपने पहले प्रथम श्रेणी क्रिकेट में तिहरा शतक लगाया है? तो ये जो खिलाड़ी हैं इनका नाम है सकीबुल गनी। क्या नाम है? सकीबुल गनी इनका नाम है। बिहार राज्य के ये खिलाड़ी हैं और इन्होंने अपने पहले मैच में ही तिहरा शतक लगा दिया। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में किस राज्य में स्थित खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य को रामसर साइट के रूप में डिक्लेयर किया गया? तो खिजड़िया जो है ये आपको मिलेगा गुजरात में। कहाँ पर है? गुजरात में है खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य, जिसको रामसर साइट का दर्जा दिया गया। बी ऑप्शन हो जाएगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में मैस्कट में आयोजित महिला हॉकी एशिया कप का जो खिताब है इसे किस देश ने जीता है? तो ये जो खिताब है इसको जीता है जापान ने। किसने जीता? जापान ने। और इसने यहाँ पर दक्षिण कोरिया को फाइनल में हरा दिया। अपने देश भारत की बात करते हैं तो हम लोग इस टूर्नामेंट में तीसरे स्थान पर रहे और हमने यहाँ पर कांस्य पदक जीता है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में सर्जियो मटरेला दोबारा किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए? सर्जियो मटरेला की बात करें तो ये हमारे इटली के नए राष्ट्रपति बन गए हैं, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। तो बस आपको ध्यान रखना है कि इटली जिसकी राजधानी रोम में है, वहाँ के सर्जियो मटरेला एक बार फिर से राष्ट्रपति चुने गए हैं। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में पुर्तगाल देश के पुनः प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो पुर्तगाल देश की बात करते हैं, यहाँ के नए प्रधानमंत्री एक बार फिर से वही पुराने वाले बन गए हैं। नाम इनका एंटोनियो कोस्टा है। बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे पुर्तगाल हमारे यूरोप का एक देश है। राजधानी यहाँ की आपको लिस्बन में मिलेगी और यहाँ के अगर हम लोग राष्ट्रपति की बात करते हैं तो मार्सेलो रिबेलो डी सूसा उनका नाम है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में किस राज्य में स्थित बखिरा वन्यजीव अभ्यारण्य को रामसर साइट घोषित किया गया? तो ये जो बखिरा वन्यजीव अभ्यारण्य है ये आपको मिल जाएगा उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में बखिरा वन्यजीव अभ्यारण्य आपको मिलेगा। सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फीचर की श्रेणी में कौन सी भारतीय फिल्म ऑस्कर पुरस्कारों के लिए नामित हुई है? तो ये जो हमारे फिल्म है, नाम इसका है राइडिंग विद फायर। क्या नाम है? राइटिंग विद फायर इस डॉक्यूमेंट्री का नाम था, जिसको यहाँ पर ऑस्कर पुरस्कारों में चुना गया। सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि ऑस्कर 2022 के लिए शॉर्ट लिस्ट होने वाली भारतीय मूवी कौन सी बनी है? तो दो फिल्म है, एक का नाम है जय भीम, दूसरे का नाम है Marakkar the lion of Arabian sea. तो ये दोनों मूवी मूवी हमारी शॉर्ट लिस्ट हुई थी ऑस्कर 2022 में, यानी कि चौरानवेवें ऑस्कर पुरस्कारों में। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि चौरानवेवें ऑस्कर पुरस्कारों में जो बेस्ट पिक्चर का अवार्ड है ये किस फिल्म को दिया गया है? तो बेस्ट मूवी का जो अवार्ड है ये आपके कोडा नाम की फिल्म को मिला है। डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये देख सकते हैं कोडा एक मूवी है जिसके निर्देशक सियान हैदर हैं, ये आपकी सर्वश्रेष्ठ मूवी रही है।
अगला प्रश्न है कि चौरानवेवें ऑस्कर पुरस्कारों में बेस्ट निर्देशक का जो पुरस्कार है ये किसको दिया गया? तो बेस्ट निर्देशक वाला जो पुरस्कार है ये मिला है जेन कैंपियन को। किसे मिला? जेन कैंपियन को यह पुरस्कार दिया गया। तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो यहाँ पर आप जेन कैंपियन को देख सकते हैं। इन्हीं के द्वारा एक मूवी बनाई गई थी जिसका नाम है द पावर ऑफ डॉग और इसी के लिए इनको सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार मिला है। अगला प्रश्न है कि चौरानवेवें ऑस्कर पुरस्कारों में बेस्ट अभिनेता का जो पुरस्कार है ये किसे दिया गया? तो बेस्ट अभिनेता का जो पुरस्कार है ये बिल स्मिथ को मिला है। किसे मिला? बिल स्मिथ को यह पुरस्कार मिला। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे किंग रिचर्ड नाम की जो मूवी है उसमें इनका जो किरदार था उसी के लिए इन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है। अगला प्रश्न है कि चौरानवेवें ऑस्कर पुरस्कारों में बेस्ट अभिनेत्री का पुरस्कार किसे दिया गया? तो बेस्ट अभिनेत्री की बात करें ये पुरस्कार मिला है जेसिका चैस्टैन को। किसे मिला? जेसिका चैस्टैन को यह पुरस्कार मिला है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। एक मूवी आई थी पिछले साल जिसका नाम था the eyes of Tammy Faye और इसी मूवी के लिए जेसिका चैस्टैन को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के अनुसार भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? यानी कि ये हमारे भारत की रैंकिंग थी और इसके अनुसार उत्तर प्रदेश का जो गाजियाबाद शहर है वो सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर है। डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में प्रकाशित पुस्तक Ratan Tata the authorised biography के लेखक कौन है? तो ये जो पुस्तक है वो हमारे महान उद्यमी या आपके भारत के सबसे ज़्यादा लोकप्रिय उद्यमी रतन टाटा जी के जीवन पर आधारित है और इस पुस्तक को लिखा है थॉमस मैथ्यू ने। किसने? थॉमस मैथ्यू ने। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की अंडर 19 बालिकाओं की जूनियर रैंकिंग में नंबर एक स्थान पाने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी कौन बनी है? तो इन खिलाड़ी का नाम है तस्नीम मीर। क्या नाम है? तस्नीम मीर इनका नाम है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फोर्ब्स के द्वारा जारी विश्व की सबसे ज्यादा कमाई करने वाले महिला एथलीटों की सूची में कौन रहा है शीर्ष पर? तो महिला एथलीट की बात करते हैं तो इसमें एक बार फिर से टॉप पर रही हैं जापान की टेनिस खिलाड़ी नाओमी ओसाका इनका नाम है। क्या नाम है? नाओमी ओसाका नाम है। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। सेकंड पोजीशन पर सेरेना विलियम्स हैं और थर्ड पोजीशन पर वीनस विलियम्स इसमें रही हैं।
अगला प्रश्न है कि डैश डैश को के एम करियप्पा साहब हमारे भारत के पहले सेना प्रमुख बने थे, इसीलिए सेना दिवस मनाया जाता है। तो ध्यान रखिएगा, 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हमारी सेना के पहले प्रमुख बने थे के एम करियप्पा साहब और इसीलिए 15 जनवरी को हर साल हम सेना दिवस मनाते हैं। सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में किस खिलाड़ी को नाइटहुड की उपाधि दी गई है? ध्यान रखिएगा, पिछले साल जो ये उपाधि मिली थी वो लुइस हैमिल्टन को मिली थी और इस साल ये जो पुरस्कार है वो आपके क्लाइव लॉयड को दिया गया है। किसे मिला है? क्लाइव लॉयड, जो कि वेस्टइंडीज के पूर्व क्रिकेट कप्तान रहे हैं, उन्हीं को ये पुरस्कार दिया गया। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में मिसेज वर्ल्ड 2022 का पहला खिताब किसने जीता? तो मिसेज वर्ल्ड नाम की प्रतियोगिता पहली बार हुई है और इसका जो पहला खिताब है उसको जीता है साइलेंट फोर्ड ने। आयरलैंड की है ये और इन्होंने ही पहला खिताब जीता है। सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में किस भारतीय को यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा यूथ क्लाइमेट चैंपियन चुना गया है? तो ये जो हमारे यूट्यूबर हैं, नाम इनका है अपराजिता कोहली। क्या नाम है? अपराजिता कोहली इनका नाम है और इन्हीं को यूथ क्लाइमेट चैंपियन चुना गया। बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित प्रसिद्ध नर्तक पंडित बिरजू महाराज का निधन हुआ है? तो बिरजू महाराज की बात करें, ये हमारे उत्तर प्रदेश के शास्त्रीय संगीत कथक से संबंधित थे, लखनऊ घराने से ये बिलोंग करते थे और इन्हीं का निधन जनवरी में इस साल हुआ है। डी ऑप्शन हो जाएगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में 23 जनवरी को किस महापुरुष के जयंती समारोह को पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये जो हमारे महापुरुष हैं, नाम इनका है नेताजी सुभाष चंद्र बोस। क्या नाम है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस इनका नाम है। तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को उड़ीसा के कटक में इनका जन्म हुआ था। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में किस राज्य ने जलीय जानवर डुगोंग के लिए भारत के पहले संरक्षण रिजर्व की घोषणा की है? तो ये जो कंजर्वेशन रिजर्व है इसकी घोषणा तमिलनाडु के द्वारा की गई है। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये देख सकते हैं, ये हमारा डुगोंग है जिसे हम लोग सी काउ के नाम से भी जानते हैं और इसी के संरक्षण के लिए पाक बे में एक कंजर्वेशन रिजर्व तमिलनाडु की सरकार के द्वारा स्थापित किया जाएगा। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में किस खिलाड़ी ने इंडिया ओपन के पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो ये जो पुरस्कार है इसको जीता है लक्ष्य सेन ने। किसने जीता? लक्ष्य सेन ने। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में CTRLS ने किस भारतीय शहर में एशिया के सबसे बड़े गैस इंसुलेटेड सब स्टेशन खोलने की घोषणा की है? तो ये जो सब स्टेशन है ये आपके मुंबई में खोला जाएगा। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में किस राज्य ने भारत की जो पहली जल टैक्सी सेवा है इसको शुरू किया है? तो जल टैक्सी सेवा की बात करें, इसको शुरू किया है हमारे महाराष्ट्र ने। कहां पर? महाराष्ट्र के मुंबई में इसकी शुरुआत हुई है। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि पॉड टैक्सी सेवा किसने शुरू की है, तो पॉड टैक्सी आपकी शुरू होगी उत्तर प्रदेश के नोएडा में। अगर आपसे ये पूछा जाए एयर टैक्सी किसने शुरू किया है, तो वो आपके हरियाणा में शुरू हुआ था। तो ये पॉइंट ध्यान रखेंगे, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में किस राज्य में सुपर मॉम या कॉलर वाली नाम की बकनी का निधन हो गया? यानी कि ये फीमेल बाघ थी जिसका निधन हुआ है हमारे मध्य प्रदेश में। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप लोग देख सकते हैं, 16 साल से ज़्यादा उम्र की ये हमारी एक फीमेल बाघ थी जो कि पेंच टाइगर रिजर्व में आपके पाई गई थी। 29 बच्चों को इसने अपने जीवन में जन्म दिया था और अब फाइनली जाकर के इसका निधन हो गया है। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में किस महारत्न कंपनी ने भारत के पहले कोल टू मेथेनॉल प्लांट की स्थापना की है? तो ये जो कोल टू मेथेनॉल प्लांट है इसकी स्थापना की गई है आपके भेल के द्वारा। किसने? भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड ने इसकी स्थापना की है। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि world economic forum Davos agenda में हमारे जो पीएम मोदी हैं इन्होंने पी थ्री मूवमेंट की शुरुआत की है। तो आपको बताना है कि पी थ्री का पूरा नाम क्या है। तो पी थ्री का पूरा नाम है प्रो प्लानेट पीपल। क्या नाम है? प्रो प्लानेट पीपल इसका पूरा नाम है। यहां पर सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2024 तक इंडोनेशिया की नई राजधानी नुसंतारा होगी। बताइए ये आपको किस द्वीप के ऊपर देखने को मिलेगी? तो देखिए जो इस समय आपके इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता, वो आपको जावा द्वीप के ऊपर देखने को मिलेगी। लेकिन जो नई राजधानी इनकी नुसंतारा बन रही है वो आपके बोर्नियो पर होगी। कहाँ पर? बोर्नियो आइलैंड पर होगी। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो यहाँ पर थोड़ा मैप देखिएगा, देखिए ये सुमात्रा है, ठीक है, यहाँ पर आपका जावा है, इधर आगे आपको सुलावेसी मिलेगा और ये है बोर्नियो। तो बोर्नियो के ऊपर नई कैपिटल इनकी नुसंतारा बनेगी और जकार्ता आपको मिलेगी जावा पर। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में डिजिटल न्याय घड़ी को शामिल करने वाला भारत का पहला न्यायालय कौन बना है? तो डिजिटल न्याय घड़ी को शामिल करने वाला भारत का जो पहला न्यायालय है ये गुजरात बन गया है। गुजरात का जो अहमदाबाद हाई कोर्ट है, ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में किस राज्य ने आदि शंकराचार्य के 108 फीट ऊंचे स्टैचू ऑफ वननेस के निर्माण की घोषणा की है? तो ये जो स्टैचू ऑफ वननेस है ये बनेगा हमारे मध्य प्रदेश राज्य में। कहाँ पर? मध्य प्रदेश राज्य में इसका निर्माण किया जाना है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप लोग देख सकते हैं, ये हमारे शंकराचार्य जी की प्रतिमा है जो कि ओमकारेश्वर में 2141 करोड़ की लागत से बनेगा। तो ध्यान रखेंगे, 8वीं शताब्दी के हमारे ये एक दार्शनिक थे, नाम है आदि शंकराचार्य जी, और इन्हीं की ये प्रतिमा बनाई जाएगी। अगला प्रश्न है कि आईसीसी की 2021 के लिए घोषित टी ट्वेंटी महिला टीम ऑफ द ईयर में शामिल एकमात्र भारतीय खिलाड़ी कौन रही हैं? तो एक ही हमारे खिलाड़ी इसमें शामिल हुई, नाम इनका मिताली राज है, जो कि पिछले साल की सर्वश्रेष्ठ आईसीसी की महिला खिलाड़ी भी रही हैं। तो यहाँ पर मिताली राज नहीं जी, स्मृति मंधाना, स्मृति मंधाना रही हैं, तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप लोग देख सकते हैं, नेट स्कीवर जो कि इंग्लैंड की हैं वो इस टीम की कप्तान रही हैं और इसमें हमारे देश से स्मृति मंधाना को एज ए ओपनर शामिल किया गया। एक प्रश्न आपके लिए घलुआ की तरह से है कि जनवरी 2022 में इफ्को कंपनी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इफ्को कंपनी के जो नए अध्यक्ष बने हैं, नाम इनका है दिलीप संघानी। क्या नाम है? दिलीप संघानी हमारे इफ्को कंपनी के नए अध्यक्ष बने हैं, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी सहकारी कंपनी है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर टोटल 100 प्रश्नों को डिस्कस कर लिया है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर आपने वीडियो को ध्यानपूर्वक देखा है तो इन 100 प्रश्नों में से आपने कितने प्रश्नों का उत्तर सही किया है या लगभग कितने प्रश्नों का उत्तर आपको पता था, ये आप नीचे कमेंट में जरूर लिखिएगा। देखिए, जब आप कमेंट में अपना स्कोर लिखते हैं तो इससे मुझे ये आइडिया लगता है कि आप में से कितने सारे लोग ऐसे हैं जो कि वीडियो को पूरा देखते हैं। लगभग 80 से 90% लोग ऐसे होते हैं कि जो वीडियो को केवल 3 से 4 मिनट देखते हैं, तो बाकी जो लोग होते हैं वही वीडियो को पूरा देखते हैं। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप अपना स्कोर जरूर लिखेंगे। तो वीडियो को समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।